हेलो दोस्तों, मैं हूं जॉय और आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत करते हैं और एक नई टेक वीडियो के साथ। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, मौजूदा वक्त में सभी के पास internet मौजूद है। ऐसे में जब भी किसी को कुछ सर्च करना होता है तो वो सबसे पहले google chrome या फिर microsoft edge का इस्तेमाल करता है। लेकिन दोस्तों, google chrome और माइक्रोसॉफ्ट का इस्तेमाल आपके लिए खतरनाक साबित हो सकता है। दरअसल दोस्तों, इन दिनों प्लेटफॉर्म पर कुछ ऐसे एक्सटेंशन मौजूद होते हैं जिनका इस्तेमाल से हैकिंग का खतरा पैदा हो जाता है। दोस्तों, सिक्योरिटी रिसर्च फर्म avast की तरफ से 28 ऐसे एक्सटेंशन की पहचान की गई है जो खतरनाक हैकिंग की वजह बन सकते हैं। ऐसे में यूजर अपने लैपटॉप या कंप्यूटर से इन खतरनाक 28 एक्सटेंशन को जल्दी हटा ले, वरना हैकिंग का शिकार हो सकते हैं। दोस्तों, आप लोग को बता दें कि इन एड ऑन एक्सटेंशन की मदद से फेसबुक, इंस्टाग्राम, विमियो जैसे प्लेटफॉर्म से यूजर को फोटो, वीडियो जैसे चीज़ों को डाउनलोड करने में सुविधा होती है, जो कि थर्ड पार्टी एक्सटेंशन होती है। और यही थर्ड पार्टी एक्सटेंशन की मदद से यूज़र की अहम जानकारी को चुरा लिया जाता है, जिससे हैकिंग की घटनाओं को अंजाम दिया जाता है। दोस्तों, avast की रिपोर्ट के मुताबिक google chrome और microsoft edge के एक्सटेंशन की वजह से दुनिया भर के 30 लाख से ज़्यादा लोग हैकिंग का शिकार हुए हैं। सिक्योरिटी रिसर्च फर्म avast के रिपोर्ट के मुताबिक कुछ थर्ड पार्टी एक्सटेंशन की मदद से google chrome और माइक्रोसॉफ्ट यूज़र की हर गतिविधि पर नज़र रखा जाता है कि आखिर यूज़र कौन सी वेबसाइट पर विजिट कर रहा है और कौन सा लिंक ओपन कर रहा है। दोस्तों, avast के मुताबिक इस तरह थर्ड पार्टी एक्सटेंशन यूज़र के पर्सनल डेटा जैसे date of birth, email ID और डिवाइस से जुड़ी सारी जानकारी चोरी कर लेते हैं और फिर हैकिंग की घटनाओं को अंजाम देते हैं। इससे हैकर्स इन एक्सटेंशन की मदद से यूआरएल को हाईजैक कर लेते हैं। दोस्तों, google chrome और microsoft edge के थर्ड पार्टी एक्सटेंशन की मदद से यूज़र को गलत वेबसाइट पर शिफ्ट किया जा सकता है। मतलब एक्सटेंशन जानबूझकर यूज़र को गलत वेबसाइट पर पहुंचा देते हैं, जिसके बदले उन्हें हैकर्स को पैसे दिए जाते हैं। मतलब दोस्तों, अगर यूज़र किसी कॉलेज की वेबसाइट को सर्च कर रहा है तो उसे डेटिंग प्लेटफॉर्म पर पहुंचा दिया जाता है और इस तरह से यूज़र की अहम जानकारियों को चोरी कर ली जाती है, जो banking fraud जैसे घटनाओं की वजह बनते हैं। दोस्तों, avast के मुताबिक कंपनी ने google और माइक्रोसॉफ्ट को इस बात की जानकारी दे दी है, लेकिन अभी भी क्रोम वेब स्टोर और माइक्रोसॉफ्ट एड ऑन पोर्टल पर यह मैलवेयर एक्सटेंशन उपलब्ध है। avast थ्रेट इंटेलिजेंस टीम का दावा है कि यह खतरनाक third party extension Google Chrome और microsoft edge ब्राउजर पर कई सालों से मौजूद है, लेकिन कोई भी इनकी तरफ ध्यान नहीं दे रहा है। तो चलिए दोस्तों, आप जानते हैं उन खतरनाक एक्सटेंशन के नाम जो कि google chrome ब्राउजर और माइक्रोसॉफ्ट ब्राउजर पर मौजूद है। इनमें से दोस्तों पहला नाम है direct message for Instagram, next है डीएम फॉर instagram, इसके बाद है invisible mode for Instagram direct message, इसके बाद है डाउनलोडर फॉर instagram, नेक्स्ट है Instagram download video and music, next है ऐप फोन फॉर instagram, इसके बाद है स्टोरीज फॉर instagram, इसके बाद है यूनिवर्सल वीडियो डाउनलोडर, इसके बाद है video downloader for Facebook, next है विमियो वीडियो डाउनलोडर, इसके बाद है वॉल्यूम कंट्रोलर।
नेक्स्ट है Zoomer for Instagram and Facebook. Next है VK unblock works fast. इसके बाद है अपलोड फोटो टू instagram। इसके बाद है स्पॉटिफाई म्यूजिक डाउनलोडर। नेक्स्ट है स्टोरीज फॉर instagram और इसके बाद है अपलोड फोटो टू instagram। इसके बाद है pretty kitty the cat pet. इसके बाद है वीडियो डाउनलोडर फॉर यूट्यूब। इसके बाद है साउंड क्लाउड म्यूजिक डाउनलोडर। नेक्स्ट है the New York times news और लास्ट में है instagram app with direct message DM। तो दोस्तों यह था कुछ खतरनाक एक्सटेंशन के नाम जो कि google chrome ब्राउजर और माइक्रोसॉफ्ट ब्राउजर पर मौजूद है। इनमें से कोई भी एक्सटेंशन यदि आपके डिवाइस में मौजूद है तो जल्दी उसे डिलीट कर दे, वरना आपका डिवाइस हैकिंग का शिकार हो सकते हैं। तो बस दोस्तों आज के लिए वीडियो यहाँ पर खत्म करते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। चैनल में आप नहीं हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल भी दबा दे, ताकि ऐसे ही टेक से रिलेटेड अपडेट वीडियो आपको रोजाना मिलता रहे इसी चैनल पर। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।